जी नमस्कार, मैं आशीष पांडे आप सबका स्वागत करता हूं ARUNEKHA Study में। और आज हम लोग बात करने वाले हैं AEES exam से रिलेटेड कुछ बातें हैं। जैसे कि आप लोग भी जानते होंगे, कुछ समय पहले इसका टीजीटी, पीजीटी और एक और कैटेगरी की इसकी एग्जाम की एडमिट कार्ड आई गई थी और उस एडमिट कार्ड को आप सभी ने डाउनलोड कर ही लिया होगा। जो नहीं किए होंगे जल्दी से डाउनलोड कर ले, अपना सेंटर देख ले और वो कहाँ उनका सेंटर है वो मालूम कर ले। ठीक, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं कि उनका पेपर कब होगा, कैसे होगा और क्या-क्या इंस्ट्रक्शंस है उनके लिए जो उनको फॉलो करना पड़ेगा। बहुत ही ध्यान से सुनिएगा और आखिरी तक वीडियो जरूर देखिएगा। ठीक, वीडियो काफी लंबी नहीं होगी, बहुत ही शॉर्ट में इसको मैं कवर करने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मैं एक चीज बोल दूं, जो लोग चैनल पर नए होंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक और शेयर सभी लोग करेंगे। तो जैसे कि आपके सामने एक एडमिट कार्ड यहाँ पे ओपन हुआ है और इस एडमिट कार्ड में आप लोग देख सकते हैं कि ये टीजीटी ग्रेड के लिए है और इनका जो पेपर है वो सब्जेक्ट है मैथ्स फिजिक्स करके है। ठीक, और यहाँ पे इनका नाम यहाँ पे लिखा हुआ है जिसको मैंने हाइड कर दिया है, फादर्स नेम भी लिखा हुआ है, रोल नंबर, और इनका कैटेगरी जो है यूआर मतलब अनरिजर्व्ड है। ठीक, और यहाँ इनका जेंडर जो है वो फीमेल है और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे लिखा हुआ है। डेट ऑफ एग्जामिनेशन आप लोग देखिए 21 तारीख, 21 और 22 को आपका एग्जाम हो रहा है। 21 और 22 को आपका पेपर, इसका AEES का पेपर होगा 21 और 22 को। ठीक है, तो ये चीज आप लोग ध्यान रखिएगा। इसी के साथ अगर हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ आप लोग देखेंगे ये जो पोर्शन आप लोग देख रहे हैं ये जो है ये पूरा खाली है और ये भी खाली है। और किस चीज का ये पोर्शन है, तो ये जो पोर्शन है ये है फोटोग्राफ का, ये वाला, और ये है सिग्नेचर का, और ये दोनों खाली है। क्यों खाली है इसके भी रीजन जो है वो मैं बाद में बताऊंगा, अभी आगे बढ़ते हैं। अभी बस आप लोग ये देखते जाइए कि एडमिट कार्ड कैसा दिख रहा है ये सब। ठीक, इनका जो रिपोर्टिंग टाइम है एग्जाम के लिए वो 8:30 बजे है। 21 तारीख को इनका एग्जाम डेट है। गेट जो क्लोज हो जाएगा इनका 9:45 में बंद हो जाएगा और गेट बंद होने के बाद फिर एंट्री होती नहीं है, क्योंकि एग्जाम टाइम इनका दस से 10 बजे से 12:30 बजे तक है, इसलिए 15 मिनट पहले गेट बंद हो रहा है। आप लोग कोशिश करिएगा, कोशिश ये हो कि 9:30 बजे तक आपको एंट्री मिल जाए, ये कोशिश करना चाहिए, क्योंकि अंदर भी बहुत सारे काम होते हैं आपके, बायोमेट्रिक्स वगैरह होते हैं, बायोमेट्रिक्स में टाइम लगता है। ठीक है, अगर ज्यादा भीड़ रही तो ज्यादा भी टाइम लग सकता है, तो ये चीज ध्यान रखा करिए आप लोग। तो 9:30 बजे आप लोग वहां पे एंट्री ले लेने की कोशिश करिए, क्योंकि होता क्या है कि आप लोग अंदर जाएंगे, फोटोग्राफ्स क्लिक होता है पहले, फिर, अ, चेक होता है, सिक्योरिटी चेकिंग होती है, देन एडमिट कार्ड वेरिफिकेशन होता है, देन आपका बायोमेट्रिक होता है, तो बहुत सारी चीज होती है। फिर आपको एक लैब अलर्ट होता है, उसमें एक कंप्यूटर अलर्ट होगा, तो फिर उस जगह पे जाओ और फिर अपने आप को पूरा प्रिपेयर करो। तो साढ़े नौ बजे अगर आप लोग एंट्री ले लेंगे तो एक जो भी आप लोग इतना दूर से इतनी सारी प्रोसेस आप लोग करके आए रहते हैं, तो जो उस, उसमें आप लोग झेले रहते हैं वो सबको एक बार हटाना रहता है दिमाग से, तो उसके लिए सफिशिएंट टाइम आपको मिल जाएगा, जिसकी वजह से आप लोग 10 बजे से जो पेपर स्टार्ट होगा बहुत ही अच्छे से करके आएंगे। इसके आगे अगर देखें तो यहाँ पे इनका रोल नंबर भी लिखा होगा, ठीक, यहाँ इनका रोल नंबर लिखा रहेगा। आगे बढ़ते हैं और ये आते हैं सेल्फ डिक्लेरेशन यानी स्व घोषणा पत्र जो है, इसे आपको फिल करके ही जाना है। यहाँ पे अपना नाम लिखना है, ठीक है, नाम लिखना है और रेसिडेंट ऑफ कहाँ के निवासी हैं, ठीक है, किस जगह के आप निवासी हैं, तो आप वहां पे लिख सकते हैं सिटी और स्टेट, ठीक है, ये लिख सकते हैं। और यहाँ पे आपको क्या करना है कि पिछले चौदह दिन में, पिछले चौदह दिन में इनमें से कोई भी सिम्टम आपको हुआ था या नहीं हुआ था। अगर आपको हुआ था, जैसे बुखार आपको हुआ था तो यहाँ पे एक टिक लगाना है, अगर नहीं हुआ था आपको फीवर तो छोड़ देना है, ठीक है, फिर उसको छोड़ देना है। जो भी हुआ है वो आप इसमें लगा सकते हैं। इसी के साथ अगर इनमें से कुछ नहीं हुआ, कुछ दूसरा चीज हुआ हो तो इस पे आप लोग वो लिख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे आप उसको लिख सकते हैं। नहीं कुछ हुआ है तो नहीं लिखिएगा, उम्मीद ए, मतलब कोशिश करिए कि ना ही लिखे, ठीक। इसके बाद यहाँ पे है आ, किसी आप कोविड नाइनटीन वाले किसी मामले में के, के संपर्क में तो नहीं थे, ऐसा कुछ इस तरीके से आपको देखा जाएगा। आ, ये अगर होगा तो आप लोग टिक मारेंगे, नहीं होगा तो टिक नहीं मारेंगे, ठीक है, ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक। अगर होगा तो ऐसे टिक मार सकते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ मतलब जो भी है इन कॉन्टेक्ट अगर आप आ रहे हैं तो टिक मारे, यहां भी वही चीज है, ठीक। और यहां पे जो है आपका ये पूछ रहा है कि सेंटर पे पहुंचने से पहले चौदह दिन तक पहले तक का आपको डेटा बताना है कि आप किस किस शहर में गए थे घूमने के लिए। जैसे आप मान लो आप दिल्ली गए थे, ठीक है, तो दिल्ली ऐसे लिख दो, दिल्ली गए हुए हैं घूमने तो दिल्ली लिख दो। और अगर आप मान लो कि अराइवल, डेट ऑफ अराइवल मान लो आप गए हो कि पंद्रह, पंद्रह दिसंबर को, ठीक, पंद्रह दिसंबर लिख दो। अगर मान लो आप गए हो कहीं और, मान लो न्यूयॉर्क गए हो, किसी अलग ही कंट्री में चले गए, अलग जगह ही चले गए, तो वो भी डेट लिख दो यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको वो चीज मेंशन करना है, ठीक, कहाँ कहाँ कौन से सिटी में आप गए हुए थे, नहीं गए हुए थे, नहीं गए हुए थे तो कोई कुछ नहीं लिखना है, बस छोड़ देना है इसको, ठीक है, इसको ऐसे ही खाली छोड़ देना है, मतलब कुछ लिखना ही नहीं है, कुछ टिक उक नहीं करना है उसमें, ठीक। तो ये चीज आप लोग हो जाएगा।
इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर कर देना है, वो आप लोग करके लेके जाएंगे, ठीक। अब इसके बाद आपका आता है इंस्ट्रक्शंस। इंस्ट्रक्शंस क्या आता है कि अब आपका आता है इंस्ट्रक्शंस, और इंस्ट्रक्शंस ये है, ध्यान से आप लोग सुनिए, सुनिएगा, इतना सारा लिखा हुआ है, इतना सारा आप लोग पढ़ेंगे तो बहुत टाइम लगेगा। मैं जो जो बता रहा हूं बस वो सब ध्यान रखिएगा। आपको करना क्या है कि आपको जो आपका जो एडमिट कार्ड है, जो आपका एडमिट कार्ड है, उस एडमिट कार्ड का आपको colour photo, colour photo coloured print करवाना है, कलर प्रिंट करवाना है, ठीक है। Colour print, black and white print ना करवाइएगा, कलर प्रिंट करवाइएगा ताकि वहां पे कोई असुविधा ना हो। ये चीज इसमें लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। हाँ, यहाँ पे admit card along downloaded from the AEES website, a clean colour print out on A four size paper, ठीक है। ए फोर साइज पेपर पे आपको मतलब उसको प्रिंट करवाना है, वही लेकर जाना है। कैसा प्रिंट, तो कलर प्रिंट आउट होना चाहिए। साथ में आपको कोई एक फोटो आईडी कार्ड भी लेके जाना है ओरिजिनल, ये नहीं कि फोटो कॉपी वगैरह लेके चले गए, वो सब नहीं, ओरिजिनल लेके जाना है। जैसे कि आपका पैन कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, पासपोर्ट हो सकता है, आधार कार्ड हो सकता है, वोटर आईडी कार्ड हो सकता है, इस तरीके का कुछ आपको लेके जाना है, ठीक। अगर आप माइनर में बनवाए हैं पैन कार्ड तो वो आप लेकर नहीं जाएंगे क्योंकि उस पे फोटो वगैरह नहीं होते हैं, ठीक। तो वो आप लेकर नहीं जाएंगे, आप लेकर जाएंगे तब आप कोई दूसरा कार्ड लेकर चले जाएंगे। जैसे आधार कार्ड सबके पास होगा तो वो आधार कार्ड आप जरूर लेके जाएंगे, ठीक। इसके बाद अगर आपको बोलूं तो आप लोग एक ब्लैक, सॉरी, एक आप लोग ले लीजिएगा पेन, और पेन कैसा होगा तो जेल पेन बिल्कुल मत लीजिएगा, आपको बॉल पॉइंट पेन लेना है। तो आप कोशिश करिएगा कि, कि ब्लैक हो या ब्लू हो, ठीक है, ब्लैक या ब्लू में ही आप लोग लेके जाइएगा, ठीक। और उसके साथ साथ आप लोग एक प्रॉपर मास्क पहन के जरूर जाइएगा, मास्क जरूर पहन के जाइएगा। अगर मास्क नहीं पहने रहेंगे तो वहां पे पक्का वो बाहर इधर उधर करेंगे, और होगा क्या उसमें कि जो पांच रुपए की मास्क होती है वो बाहर कोई लेके बैठ जाएगा, उसको वो दस रुपए में, मतलब अपॉर्चुनिटी का फायदा तो सब लोग उठाते हैं, तो वो भी उठाना शुरू कर देगा। इसलिए।
आप लोग मास्क लगा के जरूर जाएंगे, ठीक। अब इसके साथ साथ एक चीज और है कि अगर आप टेस्ट सेंटर और डेट चेंज कराना चाहते हैं तो वो आपका बिल्कुल नहीं होगा, कतई नहीं किया जाएगा। लेकिन एक केस में होगा, और वो क्या होगा कि अगर आप एग्जाम देने गए हैं और एग्जाम देने में आपका एग्जाम सेंटर पे कुछ टेक्निकल इशू आ रहा है, जैसे आपकी कंप्यूटर ही खराब हो गई, कुछ सेंटर में कोई दिक्कत आ गया, तो उस केस में आपको AEES जो है वो संस्था आपको एक कोई पर्टिकुलर डेट देगी, पर्टिकुलर टाइम देगी, पर्टिकुलर सेंटर देगी जहां पे आपको जाकर एग्जाम देना है, ठीक। तो बहुत ही ध्यान से ये चीज नोट करके रखिएगा, क्योंकि अभी एनवीएस का जो पेपर हो रहा था तो उसमें बहुत लोगों ने मुझे मेल किया था कि मुझे अपना सेंटर चेंज करवाना है। ये होता ही नहीं है। ऑनलाइन एग्जाम और ऑफलाइन एग्जाम, कोई भी एग्जाम हो, बड़ी एग्जाम होती है तो उसमें सेंटर चेंज होने की केस ही नहीं बनती है, क्योंकि वो ऑलरेडी कुछ प्लानिंग करके ही आपका सेंटर अलॉट होता है। और मान लो आपके किसी एक जगह सेंटर पे जा रहा है तो वहां अगर 200 की सीट है तो 200 ही भेजे जाते हैं, फिर दूसरे जगह नहीं भेजे जाएंगे। ऑनलाइन एग्जाम में क्या होता है कि 20 से 25 कंप्यूटर एक्स्ट्रा रखे जाते हैं फॉर टेक्निकल इशू, लेकिन वहां अगर दो, 225 सीटें हैं कंप्यूटर वाली तो 200 ही सीट फिक्स होगी, उससे ज्यादा एक ज्यादा नहीं होगा। आप चाहे भी तो आप वहां पे अपना सेंटर नहीं चेंज करवा सकते, वहीं रहेगा, क्योंकि वो रिजर्व है, वो एक तरह से नियम बना हुआ है, ठीक। इसी के साथ साथ अगर मैं कुछ और चीज इसमें बता दूं कि आप लोगों को अभी से अपना ईमेल डेली चेक करना है कि A E E S, A E E S के तरफ से कोई अपडेट तो नहीं आ रहा है। जो भी अपडेट आएगा पहले आपके ईमेल पर आएगा, ठीक, उसके बाद ही कहीं दूसरे जगह आएगा। इसी के साथ एक चीज और मैं बता दूं कि जब आप एग्जाम हॉल से बाहर निकले, ठीक है, एग्जाम हॉल से बाहर निकल रहे हैं, एग्जिट ले रहे हैं, तब ये आप कोशिश करिएगा कि आप अपना एडमिट कार्ड आपका जमा हो गया या नहीं, आपकी अटेंडेंस बन गई या नहीं बनी, ये सब चीजें आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसी के साथ साथ एक चीज और मैं बता दूं कि आपको अपने साथ साथ आप लोग कोई भी बैग, नोटबुक, पेन, पेपर ये सब नहीं करना है, कैरी नहीं करना है, घड़ी नहीं कैरी करना है, ठीक। आपको साथ साथ बेल्ट भी आपके लिए अलाउड नहीं होगा। इसके साथ मैं एक चीज और बता दूं कि जो दिव्यांग भाई बहन है वो लोग क्या करेंगे कि वो एक घंटे पहले, मतलब आपका अगर पेपर 10 बजे शुरू हो रहा है तो आप 9 बजे तक वहां पहुंच जाएंगे। और 9 बजे इसलिए आप पहुंच जाएंगे कि आपको आपकी सीट तक बैठाने में वो आपको मदद करेंगे, ताकि आपको देर ना हो, हर काम आपका टाइम से हो जाए और आप सेंटर अपने सीट पे जल्दी पहुंच जाए।
इसलिए आपको और भी जो भी सुविधा उनको देना होगा वो आराम से आपके लिए उपलब्ध करा दे। इसलिए वो चाहते हैं कि आप एक घंटा पहले आए। साथ में आप क्या करेंगे कि कंटेम्प्ट अथॉरिटी के द्वारा इशू किया हुआ आप अपने दिव्यांग वाली जो सर्टिफिकेट होती है, पीडब्ल्यूबीडी जो सर्टिफिकेट होती है, वो लेकर जाएंगे, तभी आपका वो मान्य होगा, वरना आपका मान्य नहीं किया जाएगा। ठीक, तो इन सारी बातों का ध्यान रखिएगा आप लोग और हमेशा अपना जो भी होता है एग्जाम देखते रहिएगा। साथ में आपको मॉक इंटरव्यू जो, सॉरी मॉक एग्जाम जो होता है वो एक चीज एक दिन मैं दिखा दूंगा आपको, एग्जाम से पहले वो भी मैं बता दूंगा, ताकि आप लोग मालूम कर ले कि कैसा होगा पेपर, किस तरीके से होगा, क्या इंटरफेस होता है उसका, वो आपको मालूम हो जाए। इसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा और बेल आइकन को प्रेस करके रखना पड़ेगा ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम से मिल जाए। साथ ही आपको हमारा Telegram चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा जो कि हमारे यूट्यूब चैनल के नाम से ही है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। चलिए इसी के साथ और भी कुछ इंपॉर्टेंट बात होंगी। आ, मुझे लगता है कि मैंने हर एक चीज बता दिया है, आप लोग उसका ध्यान रखिएगा। ठीक, आ, पानी की बोतल भी आपको अलाउड नहीं होगी। हाँ, पानी की बोतल उन्हीं को अलाउड होगी जो, जो डायबिटीज के प्रॉब्लम जिनको हो उनके लिए। अब एक चीज, अब एक चीज ये है कि यहां पे, यहां पे फोटो और सिग्नेचर क्यों नहीं है, ये एक बड़ी चीज है, मैं अभी तक नहीं बताया। तो आपको करना क्या है कि जो फोटो आपने एग्जाम फॉर्म में अपलोड किया है, जो फोटो आपने एग्जाम फॉर्म में अपलोड किया है वही फोटो आपको यहां पे चिपकाना है, पासपोर्ट साइज फोटो। ठीक है, वही पासपोर्ट साइज फोटो आपको यहां चिपकाना है और सिग्नेचर अपना नीचे आपको खुद करना है। ठीक, तो ये सारी चीजें हैं जो आपको करके जाना है। ठीक, वहां पे आपका इस सब चीजों का वेरिफिकेशन होगा। तो ये सारी बातें हैं और मुझे लगता है कि मैंने हर एक चीज बता दिया है। तो अब मैं अपनी वीडियो को यहीं पे खत्म करूंगा और जो लोग चैनल पे नए होंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक और शेयर सभी लोग करेंगे। मिलेंगे अब आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and thank you. जय हिंद।